Xiaomi Pad 6 के ऊपर काफ़ी एक अच्छी डील है ना, वो आपको यहाँ पर मिल रही है फ्लिपकार्ट की BBD Sale के ऊपर। सो आज की इस वीडियो में इस टैब को हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं। प्लस मैं आपको बताऊंगा कैसे कम से कम प्राइस के अंदर आप लोग इस टैब को कैसे बाई कर सकते हो। तो आप लोग जैसे बॉक्स को अनबॉक्स करोगे आपको सामने की तरफ रखा हुआ मिल जाएगा टैब, और बाकी कुछ आपको ज़्यादा चीज़ें है ना वहाँ पर बॉक्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर आ जाते हैं तो एक के अंदर आपको xiaomi का 33 वोल्ट का पावर एडेप्टर मिल जाता है विथ केबल के साथ में, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। बाकी साइड वाली लीड आप लोग देखते हो ना, तो इसके अंदर आपको नॉर्मल डॉक्यूमेंटेशन है वो यहाँ पर मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पर कुछ इस प्रकार से नजर आते हैं। तो टेब हमने जो बाई किया है वो है ग्रे ग्रेफाइट। बाकी इसके अंदर आपको एक और कलर का ऑप्शन है वो यहाँ पर मिल जाता है, जो कि नेवी ब्लू कलर के अंदर आप लोग कह सकते हो। पीछे से आपको इसकी डिजाइन है ना वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मिल जाती है। पीछे आपको तीन मैग्नेट्स मिल जाते हैं, जिससे कि कवर और पेंसिल काफी सारी चीजें ना वो आप लोग इसको यहाँ से यूज कर पाओगे। यहाँ पर xiaomi है जो कि मेंशन किया गया है ब्लैक कलर के अंदर। यहाँ पर आपको जो कैमरा मॉड्यूल है वो कुछ इस प्रकार से मिलता है, और कैमरे की जो क्वालिटी है ना वो भी काफी सही है। आगे मैं आपको बताने वाला हूँ 13 मेगापिक्सल का आपको कैमरा मिल जाता है, और बस एक ही कैमरा है, ये वाली बस इन्होंने डिजाइन है ना वो मेंशन कर रखी है विथ डुअल फ्लैश के साथ में। बाकी पीछे आपको कंप्लीट मेट के डिजाइन है वो मिल जाती है, और एल्यूमिनियम डिजाइन है ना वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। साइड से आप लोग देखते हो तो ऐसी डिजाइन है, पावर अप और डाउन बटन, एक आपको सेंसर मिल जाता है। और ये वाली जो चीज है ना यहाँ से आप लोग अपनी जो पेंसिल है xiaomi की पेंसिल है उसको यहाँ पर कनेक्ट कर पाओगे। और इस टैब के अंदर आपको 4 स्पीकर्स का ऑप्शन मिल जाता है, फर्स्ट, सेकंड और दो आपको टॉप में मिल जाते हैं। यहाँ से आप लोग अपने टैब को चार्ज कर पाओगे। एक और आपको सेंसर है वो यहाँ पर मिल जाता है, और ऊपर की तरफ आप लोगों को ये दो स्पीकर मिल जाते हैं। और यहाँ पर डॉल्बी विजन एटमोस है जो कि मेंशन किया गया है, और पावर बटन है गाइस वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। Xiaomi Pad की जो डिस्प्ले है ना वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से नजर आती है, और इसके मैं आपको प्रोज एंड कॉन्स है वो भी यहाँ पर आगे बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम लोग देखते हैं इस टैब के अंदर आपको प्री इंस्टॉल्ड कौन सा सॉफ्टवेयर अपडेट है वो यहाँ पर देखने को मिला है। तो गाइस इसके अंदर आप लोग देख सकते हो MIUI वर्जन आपको मिलता है 14.0.7.0 का नया अपडेट है वो यहाँ पर आ चुका है, और ऑलरेडी हाइपर ओएस का अपडेट है वो आ चुका है। तो प्री इंस्टॉल्ड आपको 14.0.1.0 और एंड्रॉइड 13 का अपडेट है ना वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। बाकी एंड्रॉइड 14 का अपडेट है वो इस टैब के अंदर आपको मिल जाएगा। उसके लिए सिंपली आपको सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर जाना है और यहाँ पर आपको हाइपर ओएस का जो अपडेट है वो मिल जाएगा। सामने की तरफ आपको इस प्रकार की इस टैब के अंदर डिस्प्ले मिल जाती है। बेजल्स है वो काफी कम है। अब आप लोग बोलोगे कि भाई साइड में आपको बेजल्स तो मिल ही रही है और काफी अच्छी खासी मिल रही है। तो गाइज एक चीज आपको बताना चाहूंगा, टैब के अंदर इतनी डिस्प्ले है ना वहां पर होनी ही चाहिए, क्योंकि स्मार्टफोन को तो हम लोग ऐसे स्टैंड कर लेते हैं। बाकी टेप को तो कुछ ऐसे पकड़ेंगे ना तो ये वाली जो चीज़ है ना वो यहाँ पे टच होगी। अगर स्क्रीन पे होगी ना तो आपको एक्सीडेंटली जो टच है ना उसको भी यहाँ पर देखना पड़ेगा। बाकी इस टेप की जो क्वालिटी है ना साउंड की, वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। एक चीज़ तो है गाइस, चार स्पीकर इस टेप के अंदर मिलते हैं और उसका जो फायदा है ना वो भी हम लोग यहाँ पर सुन पा रहे होंगे। काफ़ी एक अच्छी साउंड क्वालिटी है वो आपको इस टेप के अंदर देखने को मिल जाती है। अब इस टेप के कुछ प्रोस एंड कॉन्स हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा। उससे पहले फटाफट से हम लोग कैमरे की जो क्वालिटी है उसको भी चेक कर लेते हैं। तो रियर के अंदर आपको 12 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। तो एक फ़ोटो मैंने कुछ ऐसी क्लिक की है और एक फ़ोटो मैंने कुछ ऐसी क्लिक की है। तो फर्स्ट वाली फ़ोटो से ट्राई करते हैं। देख सकते हो गाइस, इतना ज़्यादा कुछ खास कैमरा नहीं है। अगर हम लोग स्मार्टफोन का कैमरा देखते हैं ना तो वो यार कुछ ज़्यादा फोटो है ना वो यहाँ पर क्लियर करता है। तो ऐसी आपको डिज़ाइन है वो इस टेप के अंदर देखने को मिल जाती है। बाकी फ्रंट के अंदर भी कैमरा सेंसर है जिसकी क्वालिटी है वो आपको ओके देखने को मिलती है, इतनी कुछ खास नहीं है। अब इस टेप के कुछ मैं आपको प्रोज है वो यहाँ पर बताना चाहूँगा, मतलब कि एडवांटेजेस। तो सबसे पहले इसकी जो डिस्प्ले है ना वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है और आप लोग इस टेप के प्राइस रेंज के अंदर जितनी भी टेप की डिस्प्ले देखोगे ना तो इतनी कमाल की डिस्प्ले और इतनी बड़ी डिस्प्ले है वो आपको काफ़ी कम टेप के अंदर मिलेगी। सेकंड इस टेप की है वो है बैटरी लाइफ। इस टेप की गाइस आप लोग मानोगे नहीं, बैटरी लाइफ है ना वो काफ़ी सही चलती है। अगर आप लोगों का नॉर्मल सा यूजेज है ना जैसे कि मेरी तरह, तो तीन से चार दिन आप लोग इस टेप को ईजिली यहाँ पर यूज कर पाओगे, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा कुछ खास इसको यूज नहीं करता हूँ। और अगर आपको वेब सीरीज कॉन्टेंट ये सब देखने में ज़्यादा मजा आता है तो एक दिन में आपका ये जो टेब है वो ऑलरेडी बैटरी बैकअप है ना वो यहाँ पर प्रोवाइड करा देगा, जो कि काफ़ी सही है और काफ़ी बड़ी इसके अंदर आपको टेप के अंदर बैटरी मिल जाती है। थर्ड है जो कि है ऑडियो क्वालिटी, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी लाइव डेमो दिखा भी दिया है कि कैसी क्वालिटी है ना वो हमें मिलती है। और जो फोर्थ हमारा लास्ट पॉइंट है वो है एम आई यू आई का एकदम क्लीन एक्सपीरियंस। स्मार्टफोन का एक्सपीरियंस तो मैं आपको नहीं कहूंगा एम आई यू आई का, लेकिन इसका एक्सपीरियंस आप लोग देख सकते हो एकदम क्लीन लुक है, क्लीन आपको कंट्रोल सेंटर मिल जाता है, क्लीन आप लोगों को नोटिफिकेशन पैनल मिल जाता है और नीचे आपको आईपैड की तरह इस प्रकार का डॉक मिल जाता है जिसके अंदर काफ़ी सारी एप्लीकेशन है वो आपको दिखाई दे जाएगी। और जैसे कि कुछ एक्स्ट्रा एप्लीकेशन आप लोग ऑन करोगे ना, जैसे कि गूगल मैप्स है वो मैंने यहाँ पर यहाँ से ऑन किया है, तो अब ये वाला मैप है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। प्ले स्टोर को जैसे कि मैंने ऑन किया है, क्लोज किया है, तो ये चीज आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। तो यहाँ पर तीन एप्लीकेशन है उनको आप लोग यूज कर पाओगे। जैसे कि अभी मैंने नोट्स एप्लीकेशन को ऑन किया है तो यहाँ पर नोट्स आ चुकी है और पुरानी वाली चीज है ना वो हट चुकी है। अब इस टेप के अंदर आपको दो खामियां भी मिल जाती है, मतलब कि कौन सा है ना वो भी हम आपको बताना चाहूंगा। इस टेप के अंदर गाइज आपको स्नैपड्रैगन 870 की चिपसेट मिल जाती है, जो कि नॉर्मल यूजर के हिसाब से तो सही है, लेकिन अगर आप लोग कोई हेवी गेम वगैरह खेलते हो ना तब इसका जो एक्सपीरियंस है वो आपको इतना अच्छा है ना वो यहाँ पर नहीं लग सकता है, क्योंकि वैसे तो प्राइस रेंज के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छे स्पेक्स मिल जाते हैं, लेकिन आप लोग जैसे कि display, design, sound, sound quality ये सब चीज़ें देखते हो ना तो लगता है कि यार परफॉर्मेंस है वो भी इसकी अप टू डेट होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। नॉर्मल आपको परफॉर्मेंस है वो ये वाला टेब है वो निकाल के दे देगा। बाकी जो लास्ट हमारा पॉइंट है वो ये है कि इस टेब के अंदर आपको कहीं पे भी हेडफोन जैक का जो सपोर्ट है वो नहीं मिलता है। आप लोग देख सकते हो नीचे भी कोई सपोर्ट नहीं है, ऊपर भी नहीं है, तो ये मेरे को एक छोटी सी चीज लगी है। बाकी जितने भी जो टेब्स आ रहे हैं ना उनके अंदर आपको 3.5 पॉइंट फाइव एम एम हेडफोन जैक का जो सपोर्ट है वो तो देखने को मिलता ही है। और जो लास्ट मेरा पॉइंट है वो है इसके अंदर कोई भी आपको फिंगरप्रिंट सेंसर है वो नहीं मिलता है। या तो आप लोग इसके अंदर पैटर्न है वो लगा सकते हो, या फिर ये पिन वाला पासवर्ड लगा सकते हो, और फेस लॉक का सपोर्ट है वो भी आपको मिल जाता है। लेकिन जैसे कि xiaomi के फ़ोन के अंदर आपको यहाँ पे सपोर्ट मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर का, अगर यहाँ पे आ जाता तो वो जो चीज़ है ना वो और भी नेक्स्ट लेवल चली जाती। बाकी गाइज यही मेरे कुछ पॉइंट्स थे जो कि आप लोगों को बताने थे। BBD Sale के अंदर आपको Xiaomi Pad 6 की जो प्राइसिंग है ना गाइज वो यहाँ पर मिलती है ट्वेंटी वन ट्रिपल नाइन, लेकिन आप लोग H D F C credit card है उसको यहाँ पर यूज करते हो तो डायरेक्ट आप लोगों को जो डिस्काउंट है वो फोर थाउजेंड का देखने को मिल जाता है। सो इस टैब को मैंने यहाँ पर गाइस बाई किया है सेवनटीन ट्रिपल नाइन के अंदर, जिसका कि जो थंबनेल और टाइटल है वो आपने, आपने यहाँ पर ऑलरेडी देख लिया होगा। बाकी इसी टैब के कंपैरिजन में एक और इसी की तरह आपको सिमिलर टैब है वो मिल जाता है, जो कि xiaomi की पेरेंट कंपनी है जो कि है पोको, और इनका एक आपको टैब मिलता है पोको Pad 6, जिसकी प्राइसिंग इससे थोड़ी हाई है, लेकिन ये एक आपको लेटेस्ट टैब है वो मिल जाता है। और ये वाला जो Xiaomi Pad 6 है इसको लॉन्च हुए कई साल है ना, कई साल तो नहीं, एक से डेढ़ साल का समय है ना वो यहाँ पर हो चुका है। तो आप लोग इस वाले टैब की तरफ भी जा सकते हो, इसके अंदर भी आपको जो क्वालिटी और स्पेक्स है वो काफ़ी सही देखने को मिलते हैं। बाकी गाइज आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।